गुमला में वोटिंग के दोरा नक्सली हमला हुआ है कोई हताहत नहीं है तो आपको बता दे कि जारकन में प्रथम चुरण के लिए मतदान सुब़ साथ बज़े से शुरू हो गया है जो तीन बज़े तक जारी रहेगा नक्सली प्रभावित शेत्र है तो इसके चलते ही ये प्रेस्ता लिया गया है कि मत्रदान जो प्रक्रियाई वो दुपहर तीन बजे संपन हो जाएगी और इसी बीच ये गुमला से बड़ी खबर सामने आ रही है जापर नक्सली हमला हुआ है वोटिंग के दौरान गुमला में इनक्सली हमला फिलाल राहत की बात ये कि कोई इसमें हताहत नहीं हुआ